यदि आप अपने मस्तिष्क से सारी नमी सोख लेते हैं और इसे इसके घटक पोषण सामग्री में तोड़ देते हैं तो ये कैसा दिखेगा? आपके निर्जलीकृत मस्तिष्क का अधिकांश वजन वसा से आता है, जिसे लिपिड भी कहा जाता है। शेष मस्तिष्क सामग्री में आपको प्रोटीन और अमीनो एसिड, सूक्ष्म पोषक तत्वों की थोड़ी मात्रा और ग्लूकोज दिखेगा। निश्चय ही मस्तिष्क अपने पोषक अंगों के योग से बढ़कर है, लेकिन प्रत्येक घटक का कार्य, विकास, मनोदशा और ऊर्जा पर विशिष्ट प्रभाव पड़ता है। इसलिए आपको अनुभव होने वाला भोजन उपरांत आलस या देर रात की सतर्कता आपके दिमाग पर भोजन का प्रभाव हो सकते हैं। आपके दिमाग में मौजूद वसा में से ओमेगा थ्री और सिक्स सुपरस्टार हैं। अपक्षीय मस्तिष्क की स्थिति को रोकने के लिए आवश्यक फैटी एसिडों को हमारे आहार से मिलना चाहिए। इसलिए ओमेगा युक्त खाद्य पदार्थ जैसे नट्स, बीज और वसा युक्त मछली खाना कोशिका झिल्ली के निर्माण और रखरखाव के लिए महत्वपूर्ण है। ओमेगा आपके मस्तिष्क के लिए अच्छा वसा है। ट्रांस और संतृप्त वसा जैसे अन्य वसा की लंबी अवधि की खपत मस्तिष्क को हानि पहुंचा सकती है। इस बीच प्रोटीन और अमीनो एसिड विकास और प्रगति के लिए पोषक तत्व बनाते हैं, हमारे अनुभव और व्यवहार के तरीके में हस्तक्षेप करते हैं। अमीनो एसिड में न्यूरोट्रांसमीटर के अग्रदूत होते हैं, रासायनिक संदेशवाहक जो न्यूरॉन्स के बीच सिग्नल ले जाते हैं, मूड, नींद, ध्यान और वजन जैसी चीजों को प्रभावित करते हैं। इन कारणों के चलते ही हम पास्ता खाने के बाद शांत महसूस कर सकते हैं या प्रोटीन युक्त भोजन के बाद अधिक सतर्क हो सकते हैं। भोजन में यौगिकों के जटिल संयोजक मस्तिष्क की कोशिकाओं को मूड बदलने वाले नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामीन और सेरोटोनिन को छोड़ने के लिए उत्तेजित कर सकते हैं, लेकिन आपके मस्तिष्क की कोशिकाओं तक पहुंचना मुश्किल है और अमीनो एसिड को प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है। खाद्य पदार्थों से युक्त आहार से मस्तिष्क के संदेशवाहकों के संतुलन को बनाए रखने में मदद मिलती है और ये आपकी मनोदशा को झुकने से रोकता है। हमारे शरीर के अन्य अंगों की तरह हमारे मस्तिष्क को भी सूक्ष्म पोषकों की निरंतर आपूर्ति से लाभ होता है। फलों और सब्जियों में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट मस्तिष्क की कोशिकाओं को नष्ट करने वाले मुक्त कणों से लड़ने के लिए मस्तिष्क को मजबूत करते हैं, जिससे आपका मस्तिष्क अच्छी तरह से काम करता रहता है। और vitamin B six, B twelve और फॉलिक एसिड जैसे शक्तिशाली सूक्ष्म पोषक तत्वों के बिना हमारा दिमाग मस्तिष्क रोग और मानसिक ह्रास के लिए अति संवेदनशील होगा। खनिज, लोहा, तांबा, जस्ता और सोडियम की सूक्ष्म मात्रा भी मस्तिष्क स्वास्थ्य और प्रारंभिक संज्ञानात्मक विकास के लिए मूलभूत हैं।
मस्तिष्क को इन मूल्यवान पोषक तत्वों को कुशलता से बदलने और संश्लेषित करने के लिए ईंधन की, बहुत सारे ईंधन की आवश्यकता होती है। मानव दिमाग हमारे वजन में केवल दो प्रतिशत होता है, लेकिन ये हमारे ऊर्जा संसाधनों में से बीस प्रतिशत तक उपयोग करता है। इस ऊर्जा का अधिकांश भाग कार्बोहाइड्रेट से आता है, जिसे हमारा शरीर ग्लूकोज या रक्त शर्करा में पचाता है। मस्तिष्क के आगे के हिस्से ग्लूकोज में कमी के प्रति बहुत अधिक संवेदनशील होते हैं। वस्तुतः मानसिक क्रिया में परिवर्तन पोषक तत्वों की कमी का प्राथमिक संकेत है। माने कि हम नियमित रूप से ग्लूकोज ले रहे हैं, विशिष्ट कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, हमारे दिमाग पर कैसे असर करते हैं? कार्बोहाइड्रेट के तीन रूप हैं, स्टार्च, शर्करा और फाइबर। जबकि अधिकांश पोषण लेबल पर इन सभी की गिनती कुल कार्ब के रूप में की जाती है। पूरी मात्रा में शर्करा और फाइबर उपसमूहों का अनुपात प्रभावित करता है और शरीर और मस्तिष्क कैसे प्रतिक्रिया करता है। सफेद ब्रेड की तरह का एक उच्च ग्लाइसीमिक भोजन रक्त में ग्लूकोज के तेज रिलीज का कारण बनता है और फिर तेजी से कमी होती है। रक्त शर्करा कम होती है और इसके साथ हमारा ध्यान और मनोदशा घटती है। दूसरी ओर जई, अनाज और फलियों में ग्लूकोज धीमी गति से निकलता है, जिससे सतर्कता में भटकाव नहीं होता। निरंतर मस्तिष्क शक्ति के लिए पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थों को लेना महत्वपूर्ण है। जब बात आपके काटने, चबाने और निगलने की चीजों की हो, तो आपकी पसंद का आपके शरीर के सबसे शक्तिशाली अंग पर सीधा और चिरस्थायी प्रभाव पड़ता है। और जानना चाहते हैं? अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।